दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं 25 क्रॉस 30 हाउस प्लान की। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, इसी मॉडल को डिस्कस करने वाले हैं। हमारे एक सब्सक्राइबर थे, वो लगातार कमेंट कर रहे थे कि सर 25 बाई 50 में एक बेहतरीन सा हाउस बना कर दीजिए, जिसमें नीचे आपकी दो शॉप हों साइड में और एंट्री के लिए, मेन एंट्री के लिए आपका मिडिल में दरवाज़ा हो या डोर हो। तो उन्हीं के कहने पर पूरा मॉडल को डिज़ाइन किया है। बहुत ही नॉर्मल सा है और थ्री साइड क्लोज्ड है, मैं बता दूं पहले से ही। फ्रंट का एलिवेशन आपको बेस्ट मिलता है, इसका अरेंजमेंट भी आपको बेस्ट मिलेगा। पूरा मॉडल डिस्कस करेंगे आपके साथ, तो बने रहिए इस वीडियो में लगातार। मैं हूं पवन झागड़े और आप देख रहे हैं अपना चैनल small house plan. अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाले सभी वीडियो। दोस्तों, small house plan पर आपको लगातार अपडेटेड वीडियो मिलते हैं, नए नए मॉडल्स मिलते हैं, नए डिजाइन मिलते हैं, जो आप देख कर बनवा सकते हैं, एक आइडिया ले सकते हैं और अपने घर को रिनोवेट करा सकते हैं, नया बनवा सकते हैं। तो चलो, जो आज का प्लान है 25 बाई 50 का, उसे डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले मैं प्लान को जूम करके आपको दिखाना चाहूँगा। जैसे मैक्सिमम जूम करते हैं तो ये देखिएगा, मैक्सिमम जूम पर आपको चीज़ें रियलिस्टिक दिखती हैं। जो ये पूरी डोर वगैरह है, ये, ये आपका रेलिंग है, ये जो मैंने विंडो टाइप का लगा रखा है ये भी, और डोर विंडो सारी चीज़ें आपको रियलिस्टिक दिखती हैं क्योंकि जूम में। अब इसका बारी बारी इसमें ग्राउंड और फर्स्ट फ्लोर डिस्कस करूंगा। मैं थ्री साइड दिखा देता हूँ। तीनों साइड से ही क्लोज्ड है, फ्रंट से ही सिर्फ ओपन है, तीनों साइड मकान वगैरह कुछ बने होंगे। अब बात करते हैं हम इसके ग्राउंड फ्लोर की। तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर है जो मैंने क्रिएट किया। ये देखिएगा, हाँ, दोनों तरफ स्टेयर्स हैं और ये बीच में स्लोप है, आप बाइक वगैरह, और दोनों तरफ दो दुकानें आपको मिल रही। मैंने शटर भी देखिए पीले कलर का, येलो कलर का लगा रखा, ब्लैक कलर का आपका मेन डोर है, यहाँ से आप एंट्री करते हैं। तो ये गैलरी है, देखिए टोटल ज़मीन है जो 25 फीट चौड़ाई है, तो लगभग 9-9 फीट की आपकी दुकानें चौड़ाई में है। बाद बाकी एरिया में आपका गैलरी और वॉल्स कंक्लूड है, इंक्लूड है। तो ये दोनों शॉप्स हो जाती है, इसका गैलरी के माध्यम से जाते हैं। तो आपको यहाँ पर भी मैंने डोर दिया है, हालांकि आप को डोर देने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि फ्रंट में आप डोर ऑलरेडी लगा चुके हैं, लेकिन अगर आप देना चाहते हैं तो आप यहाँ पर भी दे सकते हैं। इसके बाद जैसे आप अंदर जाते हैं यहाँ पर, तो ये आपको एक बड़ा सा एरिया देखने को मिलता है। ये गैलरी, फिर इसके बाद बड़ा सा एक पोर्च, मैंने इसीलिए ज़्यादा वहाँ पर चीज़ें क्रिएट नहीं की हैं। तो इस एरिया में सबसे पीछे आपको दो बेडरूम बड़े से मिल जाते हैं। पहली बार सबसे बड़े बेडरूम मिलते हैं दो, और इसके बाद एक ये बेडरूम और जस्ट दुकान के पीछे आपको मिल जाता है। तो, तो तीन तो बेडरूम हो गए, दो दुकानें, ये आपका किचन एरिया मिल जाता है। और ये स्टेयर्स जो आपका जाएगा इधर से टर्न होकर, और उसी की मैं नीचे मैंने लेट एंड बाथ को एडजस्ट कर दिया है। तो अगर हम बात करें ओवरऑल, यहाँ पर आपको पांच बेडरूम दुकानों को भी जोड़कर मिलते हैं।
एक बड़ा सा किचन मिलता है और लेट एंड बाथ और स्टेयर्स मिलता है, बड़ा सा एक हॉल या लिविंग हॉल जैसे बोल सकते हैं मिलता है। तो ओवरऑल अगर हम बात करें, दो दुकानें, तीन बेडरूम्स, किचन, लेट बाथ, स्टेयर्स और बड़ा सा हॉल आपको देखने को मिलता है पच्चीस बाई पचास फीट में। चौड़ाई पच्चीस फीट है, लंबाई इसका पचास फीट है। तो ये तो हो गया ग्राउंड फ्लोर का बात। अब हम बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो जैसे आप स्टेयर्स के माध्यम से फर्स्ट फ्लोर पर आएंगे तो बिल्कुल सिमिलर सिमिलर ही ग्राउंड फ्लोर की तरह वही पीछे वाली दोनों आपको बेडरूम मिल जाते हैं, वही लेट एंड बाथ स्टेयर्स, वही किचन और वही आपका बेडरूम। बस जो नीचे आपकी दुकानें बनी थी वो अब आपको मैंने मिडिल में बिल्कुल सिमिलर दुकानें क्रिएट कर दी हैं। जो गैलरी वाला एरिया था वो भी कवर्ड कर दिया है इस रूम में ही। तो ये आपके काफ़ी बड़े बड़े रूम हो जाएंगे। और फ्रंट में मैंने इस बेडरूम के लिए बड़ा सा स्टाइलिश थोड़ा विंडो और डोर दिया है, इसके लिए सेम दिया है। दोनों <clears throat> रूम से आप बालकनी में आ सकते हैं, इससे चाहें तो इससे भी आ जाएं, इससे चाहें तो इससे भी। और बालकनी के जो डिज़ाइन है, ये छज्जा जो आप देख रहे हैं ये लगभग तीन फीट बाहर के लिए है। और ये सिंपल सा रेलिंग मैंने क्रिएट किया है जो कि आयरन का है। ये स्टाइलिश आप कहीं से भी मार्केट से बनवा सकते हैं। और ये ग्लास का प्रयोग किया है, या आप ईंटों से भी इसे बनवा सकते हैं, तो ज़्यादा बजट आपका नहीं आने वाला है। और मैं आपको अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ, अगर आप किसी भी टाइप का घर बनवाना चाहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मैं पेड सर्विस देता हूँ। अगर आप हमें कांटेक्ट करेंगे, डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर है, व्हाट्सअप नंबर है, बात करें और मैं आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आपका हाउस क्रिएट करूँगा। प्लान आपको विशेष ध्यान ये रखना होता है वहाँ पर कि वो पेड सर्विस है, कल पेड यूजर ही कांटेक्ट करें। तो ये आज का जो प्लान ये था। अब हम लास्ट फ्लोर की बात करें तो लास्ट फ्लोर पर भी मैंने कुछ भी क्रिएट नहीं किया है, चारों तरफ साढ़े तीन फीट का बाउंड्री क्रिएट कर दिया है और फ्रंट में ये आपकी नॉर्मल सी रेलिंग बना दी है। तो ओवरऑल 25 बाई 50 में आपको बेहतरीन सा मॉडल, लो बजट मॉडल मिल जाता है। कॉस्ट की बात करें, इसमें कॉस्ट कितना आने वाला है, तो आप इसे एस्टिमेट कर सकते हैं हमारे एप्लीकेशन small house plan से। ये प्ले स्टोर पर भी अवेलेबल है, आप वहाँ पर जाएँ, small house plan सर्च करें और प्ले स्टोर से उसे डाउनलोड कर लें। वो एप्लीकेशन आपको एग्जैक्ट बता देगा क्या इसमें मटेरियल लगेगा, कितना कितना रुपए लगेगा, और लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया, वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये मॉडल कैसा लगा ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। तो इस वीडियो या चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.